मुनावर भाई से दोस्ती हो गई क्या हाँ दोस्तों सालों की दुस्मनी हुई खतम एलवी सादो और मुनावर फारुकी की जैसे कि आप लोगों को पता होगा कि एलवी सादो एक बार मुनावर फारुकी से गले मिलाए थे उसके में एल्वी सादो के फैन काफी भड़के हुए थे कि अपने दुस्पन को कैसे गले मिला लिये फिर बाद में एल्वी सादो को माफी मागना पड़ गया था यानि कि विस्तार से बताया या यह नहीं है वो नहीं है लेकिन अल्विस आदो ने एक बहुती बड़ा रहिस कराज बताया है यहां पर यह बोलते हुए नजर आ रहा है किसी ने पूछा कि आप मुनावर फारुक किसे हेट करते हैं कि नहीं आप लोग सबसे पहले एक छोटो से वीडियो क्लिप देखिए मुनावर भाई से दोस्ती हो गई क्या यहार देखो एक मैं तुम्हें चीज बता दूँ मैंने ना पहले भी बहुत सारी बारी क्लियर करा है कि मैं मेरी दुश्मनी किसी से नहीं है समझे रहे मेरी दुश्मनी भाई किसी से भी नहीं है जो मेरे से respectful बात करता है मुझसे respect से बात करते है अब जैसे मुनावर है मुनावर मेरे को playground में मिला भी साथ में mentor है तो मेरी उसकी नहीं हम चारो की हम चारो अच्छे से बात करते हैं एक दूसरे को respect देते हैं और सही हमारी chemistry बन रही है आप लोगों को आउन स्क्रीन दिखेगा प्लेग्राउंड सीजन फोर में तो उसमें आपको पता रख जाएगा कि भाई आइस सब कुछ दुश्मन ही नहीं है सब लोग लोग की बात है जो लोग अच्छे हैं हम से अच्छे हैं हम उन से अच्छे हैं और ऐसी चलता होगा उनके दिमाग में भी कोई दुश्मनी थी भी नहीं भाई आतो गाज आप लोगों ने ये वीडियो देख लिया आप लोगों को समझ में आई गया हुआ कि अल्वी सादो क्या कहना चाहरा है